अस्सलामुअलैकुम दोस्तों। दोस्तों, अगर आप लोग Kuwait में विदेशी हैं तो आपको सावधान रहने की ज़रूरत है। आपको बता दें कि स्कैमर आपको 48 घंटे का वादा देकर लोन देने की बात कहेगा। Kuwait में ज़्यादातर प्रवासी वर्कर ऐसे हैं जो इनकी बातों में आ जाते हैं और अपने बैंक खाते की सारी डिटेल इन स्कैमर को दे देते हैं। अधिकारियों ने कहा कि आरोपी लोगों से फॉर्म जमा करने के 48 घंटे के अंदर लोन देने का वादा करते हैं। कुवैती प्रवासी आरोपियों के झांसे में आकर अपने कई अकाउंट खुलवा लेते हैं और इन अकाउंट की सारी डिटेल और उस पर काबू आरोपियों का हो जाता है। आरोपी इन बैंकों का इस्तेमाल फ्रॉड के लिए करते हैं। अगर आप लोगों को 48 घंटे के अंदर लोन देने का वादा किया जाता है, चाहे प्रवासी हो या सिटीजन्स, तो ऐसी स्थिति में आप लोगों को Kuwait अधिकारी को कंप्लेंट करनी होगी। साथ ही दोस्तों, बड़ी खबर आपको शेयर कर दें, Kuwait में सेवन प्रवासियों को गिरफ्तार किया गया। बताया है कि ये प्रवासी एशिया के हैं और इन्होंने Kuwait में रहकर बहुत बड़ा कारनामा कर दिया। कुवैती अधिकारियों ने कहा कि ये Kuwait में रहकर कॉपर केबल चोरी करते थे। कुवैती डिपार्टमेंट ऑफ क्रिमिनल ने इन्हें जलेब इलाके से कॉपर केबल चोरी करते हुए रंगे हाथों पकड़ लिया। बताया है कि इन एशियाई प्रवासियों को ब्लैकलिस्ट किया गया है। Kuwait में पहले इन्हें जेल का सामना करना होगा और उसके बाद इन्हें Kuwait से निर्वासित कर दिया जाएगा। इनके फिंगरप्रिंट ले लिए जाएंगे ताकि वे कभी Kuwait वापस ना आ सकें। तो दोस्तों, अगर आप लोग Kuwait में रहते हैं तो इस तरह के कारनामों से बचें। साथ ही मेरे दोस्तों, Kuwait में भारतीयों पर दुखों का पहाड़ टूट चुका है। आपको बता दें कि Kuwait सिटी के मलिया में एक प्राइवेट क्लिनिक पर ह्यूमन रिसोर्सेज कमेटी ने छापेमारी की, जिसके बाद वहां से 30 भारतीय प्रवासियों को गिरफ्तार किया गया। ये 30 भारतीय प्रवासियों में 19 केरल की नर्स बताई गई हैं। ये बताया गया है कि इन सभी के पास काम करने को लाइसेंस नहीं था। बिना लाइसेंस के अगर आप लोग Kuwait में कोई काम करते हैं तो ऐसी स्थिति में आपको पकड़ लिया जाएगा। साथ ही कुवैती पार्लियामेंट में सभी सांसद ने मिलकर एक प्रस्ताव पास करवाया है। कुवैती सांसदों का कहना है कि Kuwait में कोऑपरेटिव सोसाइटी यानी कि सहकारी समितियों में 60% कुवैती सिटीजन्स होना चाहिए और 40% विदेशी वर्कर। उन्होंने कहा कि देखा गया कुवैती सहकारी समितियों में ज़्यादातर गैर मुल्कियों की संख्या है, उनकी संख्या को कम कर देना चाहिए और वहां पर 60% कुवैती और 40% गैर मुल्की होना चाहिए। तो दोस्तों, ये थी Kuwait की कुछ इम्पोर्टेंट अहम तरीन ख़बरें जो हमने आप तक शेयर करी। ऐसी ही खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और साथ में अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करें। मिलते हैं इसी तरह के नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह।